कोविड काल में जिस तरह से स्कूल बंद हो गए थे और बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही थी, ऐसे में एक समाधान खोजा गया TicTacLearn. TicTacLearn के माध्यम से आप यूट्यूब पर करोड़ों बच्चे इसका फायदा भी उठा रहे हैं और ऐसे में आप बड़े नाम इस TicTacLearn के साथ में जुड़ रहे हैं जो बच्चों से इस पर पढ़ने के लिए अपील भी कर रहे हैं। एक बड़ा नाम अब इसमें जुड़ा है Pritam Siwach का, जो हॉकी टीम की कैप्टन रह चुकी हैं, फिलहाल कोच हैं और दो हज़ार दो के कॉमनवेल्थ गेम में गोल्ड मेडल टीम उनकी ले चुकी है। उनसे बात भी करेंगे। मैम, एक बड़ा अभियान चलाया गया ऐसे कोविड काल में, खासतौर से जब बच्चे स्कूल नहीं जा रहे थे, TicTacLearn का एक जरिया बताया गया, क्या कहेंगे?
मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी TicTacLearn जो चलाया है बच्चों के लिए। आप देखेंगे घर में बच्चों को कितनी परेशानी हो रही थी कि वो पढ़ नहीं पा रहे थे, तो इससे बच्चों को बहुत हेल्प मिली है। नहीं तो आप ये समझिए बीच के जो तीन चार साल थे हमारे डंप हो गए थे। लेकिन मैं अपने टीचरों का बहुत ज़्यादा धन्यवाद करूँगी, उसके साथ भी वो बच्चों के साथ जुड़े हुए थे और साथ में जो TicTacLearn जो चलाया आपने, उसकी बहुत ज़्यादा बच्चों को हेल्प मिली है स्कूल के।
देखिए, आप अब अपील कर रही हैं उन बच्चों से कि वो इससे और ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें, किस तरह से उन बच्चों से अपील करेंगी जो और अभी जुड़े नहीं हैं इससे?
देखो, बच्चों को वैसे तो बहुत बच्चे जागरूक हो चुके हैं, लेकिन मैं बच्चों को अपनों से रिक्वेस्ट करूंगी जो TicTacLearn चला है उससे साथ जुड़े और अपनी पढ़ाई को आगे रखे, ताकि आप पढ़ाई से जुड़े रहेंगे, पढ़ाई से जुड़े रहेंगे तभी आप आगे बढ़ेंगे, बच्चे आगे बढ़ेंगे तो देश आगे बढ़ेगा।
इसके साथ साथ अगर बात करें तो जिस तरह से ये एक माध्यम बनाया गया, तो कोविड काल में बड़ी मुश्किल हालात थे, जो गरीब बच्चे थे वो नहीं पढ़ पा रहे थे, तो क्या एक सशक्त माध्यम इसे माना जा सकता है?
बिल्कुल, जैसे आप ये देखना बच्चों को इतनी परेशानी हो रही थी कि इस समय बच्चे पढ़ भी नहीं पा रहे थे, इस चैनल से बच्चे इसके द्वारा जो अपनी पढ़ाई पूरी कर रहे हैं, जिससे बच्चों को कामयाबी हासिल होगी।
लेकिन करोड़ों बच्चे इससे जुड़े, कोई ना कोई तो वजह रही होगी, कहीं ना कहीं तो उन्हें बच्चों को लगा होगा कि आसान पढ़ाई का प्लेटफॉर्म ये है।
बिल्कुल, बच्चों को आसान लगेगा, आसान लगा होगा तभी जुड़े हैं। बच्चे तो चाहते हैं स्कूल ना खुले और हम जो है TicTacLearn से ही पढ़े।
अच्छा, एक सवाल आखिरी आपसे ये है कि आप बड़े जुझारू रहे हैं अपने टाइम में, चाहे आपके कोच हों चाहे टीचर हों, उस वक्त आपने जिस तरह से मेहनत की तब आप यहाँ तक पहुँचे, तो क्या बच्चों से इसी तरह की आप अपील करना चाहेंगे?
मैंने बच्चों को पहले भी बताया कि कोई भी काम है, कोई भी टीचर, आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा और आपको सीखना चाहिए। मैंने भी अपनी लाइफ में बहुत कुछ सीखा, लेकिन उसके लिए आपको अभ्यास, practice, training, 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 practice करनी ही पड़ेगी, तभी अब आप अचीव कर पाओगे।
बिल्कुल, ये थे हमारे साथ में Pritam Siwach, जिनका साफ तौर से कहना है कि टिकटॉक TicTacLearn एक ऐसा माध्यम है जिससे करोड़ों बच्चे जुड़ रहे हैं, तो एक सशक्त माध्यम इसको अब माना जा रहा है।